नमस्कार दोस्तों स्वागत थे आप सभी का आज के इस वीडियो में दोस्तों नौरात्रों का सीजन चल रहा है और आज दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोग के लिए एक बहुत ही जबर्दस ट्रेक्टर लेकर का आया हूं जोंडियर का दोस्तों जोंडियर का ऐसा म 4y4 का जो की CRDI model है power tech gear pro model है इस ट्रक्टर के सारे features के वारे माज हम बात करने वाले हैं पूरा का पूरा जो भी इसमें हमें मिल रहा है कितने में on road हमें पड़ेगा सारी बाते करने वाले हैं तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और अगर अभी तक चैनल को सब्सक सब्सक्राइब करने का कोई भी पैसा नहीं होता है free of cost होता है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं सो अब बात करें दोस्तों ट्रेक्टर के बारे में तो ट्रेक्टर का पूरा जो लुक है वह आपको ऐसा देखने को मिल जाएगा तो इसमें थोड़े से बदलाव करके जो बात करें दोस्तों इंजन के बारे में तो इसमें आपको CRDI यानि की 57 HP का High Pressure Common Rail HP CR आपको मिल जाता है जो अपनी maximum power produce करता है 200-100 रेटेड आर्पीम पे 2700 CC का पूरा का पूरा और 42 किलोवाट ये निकाल करके देता है अपनी पूरी maximum power साइड में अगर आप देखेंगे तो यह आपको यहां पर पावर स्टेंग दे रखा है जो कि सिंगल सिलेंडर और डूल एंटिंग है मतलब दोनों साइड में यह operate होता है पूरा का पूरा बात करें दोस्तों इसके ताइस के बारे में तो जो आगे के टाय से वह आपको न बात करें के प्लेटफरों की आपको चैणे कर देखने को मिल दाता है हीट गार्ड लग हुए है कज असे बूत ही क्रों करने के के लिए तो कम करने के लिए यहां परीट गर्ला हुआ है हीड फिर रख यहां से एजिली आप दोनर जगए लिए पकर पकड़ कर कर सकते हैं सिंगल स्टेप लिए रखा है तो आप चड़ को दिखातों कैसा कुछ भी हमें देखने को मिलता है दोनों जो लीवर है वह आपको प्राइमरी और सेकंडरी आपके रेंज में आपके रेंज में आपके रीच में है पूरी की पूरी सो दोस्तों ड्राइवर सीट पर बैठ के तो कुछ इस तरीके से आपका दिखाई देता है जैसे गाड़ी में दिखाई देता है उस तरह से पूरा आपको इंडिकेशन आपको डैस्पोर में दिखाई देता है पूरा का पूरा जो डैस्पोर है वह आपको डिजिटल देखने को मिल जाता है सारी की सारी इंडिकेश दे रखा उसमें रखकर के पार्किंग लैट हां पर आपको दे रखिए और यह 2 आपको दे रखे हैं दोस्तों स्टेंडर और एकॉनमी दोस्तों यह जो ट्रैक्टर है इस टैंडर में आपके लिए 57 HP निकाल करें देगा और अगर यह 57 आपको पूरी पावर जो आपको चाहिए पचास अच्पी उतनी आपको मिल जाएगी दोस्तों यहां पर यहां पर यह आपको हैड लाइट्स के और को दिए रसमें आपको हम्द आपको यहां पर रखे रख सारी इंफरमेशन और बात करें तोस्तों करें से कॉच मिलता है नाप अपको यहां को डिनारें कोonedow बड़ी ही, आप इनको operate कर सकते हैं, suspended होने के कारण की जो operation है बहुत स्मूध है, आप असानी से इनको operate कर सकते हैं, दोस्तों उसके बाद इसका जो race का lever दे रखा है वो नीचे बिलकुल brakes के के जस नीचे आपको दे रखा यहां पे और इसके बाद अगर इधर बढ़ेने तो इसका आपको जो primary gear का लिवर आपको यहां पर आपको दे रखा है जिसमें आपको एक दो तीन Gears Speed आपको दे रखी है, Reverse दे रखा है, और Parking भी दे रखा है, और उसके पीछे अगर आप देखेंगे, तो यहाँ पे आपको Position और Draft Control के लिए वर आपको यहाँ पे दे रखे हैं, जिनसे आप अपने पीछे कोई भी Implement लगा हुआ है, उसकी Position और उसकी जो Height है वो पूरा Set आप करना चाहते हैं, तो वसे आप सेट कर सकते हैं, यह जो गिदे रखा है आपके लिए auxiliary lever दे रखा है, ठीक है, और differential log भी दे रखा है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे पीछे जो लीवर आपको दे रखा है, यह differential log है, इसमें क्या होता है, जैसे आपको एक यहाँ पे इसमें double clutch मिल जाते हैं, इस वाले clutch से आपका केवल gears operate होते हैं, और पीछे अगर आप बढ़ेंगे तो आपको secondary gear का lever आपको मिल जाता है, इसमें ABCD, 4 speeds आपको यहाँ पे दे रखी हैं, इसका मतलब क्या हुआ, ABCD, 4 और 3 वहाँ पे तो 4 ती यह बारे speed आपको forward मि इसमें ANY यह बारे कि अवरा दे रखा है कि यह बारे लिवर आपको यहनों पहर बतल आप यहां पर आपि ने पर अरम से उसके पीछे आप बढ़ेंगे तो यह कि आपको दे रखा है और यह को तो की बिई रखा है शब्से ऑप अपनी पी टियों को को अऱ डिमेंघ पूर कर सकते हैं 540 economy और 540 standard का आपको पीटियो मिल जाता है ठीक है और जो प्रडूस करता है economy निकलेगा 168 rpm पे और standard आपको 218 rpm पूरा देखने को मिल जाता है सो दोस्तों अब बात करते हैं इस ट्रक्टर के आगे से सुरुआत करते हैं आगे से कैसा देखने में हमें लगता है तो थोड़ा सा अगर दूर से इसको देखेंगे तो कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा 4x4 model है काफी बड़े टायर से आगे के रेडियल टायर से और आगे से अगर आप देखेंगे तो पूरा जो लुक है वो एरो डायमिक बनाएगा ट्रक्टर का ये साख फिन यहाँ पर दे रखा है क्रोम में उसके आगे आप देखेंगे तो जो LED आपको लाइट्स मिल जाती लेकिन ग्लास असमें नहीं है इसमें यहाँ पर ग्लास दे रखा है बिल्कुल अंदर में और LED प्रोजक्ट लाइट्स का सेटप दे रखा है जो जाली दे रखी है वो पूरी आप अपनी चाबी से इसको लॉक अनलोग कर सकते हैं बैंटरी वगरा चोरी होने का कोई भी ट अब दोस्तों इंडिया प्राइवेट लेमिटेड का करारो का अपको दे रखा पूरा आप देख सकते हैं बहुत ही हैवी डूटी इस तरह के एकसल होते हैं इसमें तूट फूट का कोई भी गुंजाय किसी भी तरह कर नहीं होता है और आप से चला सकते हैं यहाँ पर ग्र पावर टेक गियर प्रो जोंड यर 53 की ब्रैंडिंग आपको दे रखी है यहाँ पर भी एयर वेंटिलेशन का पूरा ध्यान रखा गया है ताकि एयर टेक्टर जब चले तो टेक्टर के जो गर्मी है वो आसानी से बाहर निकल जाए और टेक्टर लंबे समय तक चलता रहे बिना गरम हुए डवल पंप आपको दे रखें पावर स्टेरिंग और हाइडोलिक का पंप दे रखें और यह जो दोस्तो आपको इंडियोनोल का फिल्टर आपको दे रखा है काफी और सैयराडर मोटर और यहाँ पर लगा हुआ और यह दोस्तों यह दे रखा है एच पी स जो यूनिट होती है तो टेक्टर की सारी जानकरी को रिकॉर्ड करती है और आप चाहें तो एक लैट टॉप लगा करके पूरी की पूरी जानकरी को पर सकते हैं तो यह हो गया पूरा सेट अप इधर से आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा अब दोस्तों इसके पीछे चलते कि दो हजार से पची सो केजी के मिल जाती है इसका मतलब क्या हुआ कि यह जो थेक्टर है वो दो हजाल इटिंग के साथ है आपको पिछे लाओ जाते बादे से इन सकते हैं यह आपको पीछे का जो यह चेइज करनी कले हैं हाउजिंग का वाइल बात करें सके फ्यूल टैंक के बारे में तो इसमें आपको 71 लीटर डीजल भरवा सकते हैं एक ही बार में जो कि काफी जादा है एक ही बार भरवा और आम से पूरे दिन चला हो काफी बड़े आपको डिवर्स दे रखें जो कि काफी चोड़ा इसको काफ असको बहुत सेटब बोलते हैं अलग लग लग तर्म में लेकिन यह बहुत अच्छी चीज़ है यसमें पहली बात तो क्या है यह जो मैटल समें यूजर नियुकि अज़ बारे में तो पीछे का जो एक्सल्ए और डारेक इस इस्टिट एक्सला फिक है और इस बहुत है वि किसी भी तरह की नहीं आने वाली आप 10 साल ट्रक्टर को चला ले ना पीजे कैसल सापको कोई दिक्कत नहीं होने वाली तो दोस्तों यह था जोंडियर उपने तो दोस्तों यह चिपक फोर टॉप अब लिए लगड़्य लाखु और मिल जाएगा ऑस दोकी का इनसे